नमस्कार, दिल्ली दंगल में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रभास झा और मेरे साथ हैं एक खास मेहमान, बिहार सरकार के मंत्री संजय झा। संजय झा पिछले दस दिनों से दिल्ली का दौरा कर रहे हैं, अपने उम्मीदवारों के पक्ष में प्रचार कर रहे हैं। उनसे हम समझने की कोशिश करेंगे कि दिल्ली में चुनावी फिजा का रुख किस तरफ है, उनकी पार्टी का क्या हाल है। तो संजय जी, पहली बार आप लोग दिल्ली में बीजेपी के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ रहे हैं, दूसरे राज्यों में रहा है, बिहार में आप लोगों का बहुत पुराना गठबंधन है। क्या ये इसकी वजह ये है कि अकालियों के साथ इनका चुनाव पूर्व गठबंधन नहीं हो पाया और बीजे बिहार में विधानसभा चुनाव इस साल है तो बीजेपी ने कहीं ना कहीं सोचा कि एक दो परसेंट वोट का जुगाड़ कर लिया जाए और बिहार की दोस्ती बरकरार रखी जाए?
नहीं, पहले भी जैसे आपने कहा कि पहले भी ये गठबंधन दिल्ली में नहीं लेकिन अन्य स्टेटों में अटल जी के टाइम से होता रहा है, जब उन, उनके साथ उनके समय में अलायंस था। और अभी भी हम लोगों का पिछले साल डेढ़ साल से जो आ, काम रहा दिल्ली में हमारे पार्टी का, पीछे भी हमारे मुख्यमंत्री यहाँ बदरपुर में आए थे, तो हमको लगता है कि बीजेपी को भी लगा कि पूर्वांचल यहाँ का डेमोग्राफी पूरा चेंज हो गया और पूर्वांचल का एक बड़ा आधार यहाँ सरकार बनाने में उनका रोल है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री भी हैं उनका मुख्यमंत्री बनाने में पूर्वांचल का बहुत बड़ा रोल रहा है। तो ये सब देखते हुए अलायंस आप कह सकते हैं कि इंटैक्ट सारा वोट रहे पूर्वांचल का, इसीलिए ये अलायंस हुआ।
नहीं, पर ये जो मतलब इसका, लेकिन ये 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 मतलब कई पॉलिटिकल नैरेटिव में ये कहीं है कि दिल्ली का की दो सीट जो है वो बिहार बिहार के मतलब दस महीने बाद जो बिहार में चुनाव है या नौ महीने बाद, उसको विजन में रखकर किया गया है। अरविंद अमित शाह भी कई बार कह चुके हैं कि मतलब नीतीश कुमार हमारे मुख्यमंत्री के कैंडिडेट होंगे, वो कई बार कह चुके हैं। ऐसा बीजेपी करती नहीं है आमतौर पे, तीन बार चार बार अमित शाह चुनाव पूर्व कह चुके हैं। तो कहीं ना कहीं क्या भरोसे की कमी थी?
नहीं, मैं ये नहीं कहूंगा, लेकिन जब से अलायंस हुआ है, अभी अभी जो latest alliance two alliance जब से हुआ है तो ये जरूर था कि अभी तक हम लोगों का बिहार में ही ये अलायंस था एनडीए का।
अभी alliance two
तो एक ये था कि बिहार के बाहर भी कहीं अगर ये बात होती है कि वो अच्छा भी नहीं लगता है कि एक जगह आप सरकार चला रहे हैं और अन्य जगहों पर आप एक अपोनेंट के नाते आपस में लड़ रहे हैं, भले ही जो भी आधार हम लोगों का हो, तो कहीं ना बैक ऑफ माइंड में ये भी था। और मुझे लगता है कि बीजेपी का भी बड़ा स्टेक दिल्ली में है, तो हम लोग भी चुनाव लड़ते भले ही उसका जो परिणाम होता। तो जैसे मैंने कहा कि एक जो आधार वोट है पूर्वांचल का, वो उसमें बिखराव नहीं हो, एक वो भी था। और क्योंकि बहुत पुराना अलायंस है जेडीयू बीजेपी का, तो एक लार्जर एनडीए एनडीए का भी एक मैसेज था इस अलायंस से।
नहीं, लेकिन Nitish Kumar आए बिहार दिल्ली में चुनाव प्रचार करने के लिए, पर उन्हीं दो सीटों पर उन्होंने प्रचार किया जिस जिन पर आपकी पार्टी के कैंडिडेट थे, संगम बिहार और
नहीं नहीं, एक और बीजेपी के सीट पर उन्होंने जा करके प्रचार किया था नेक्स्ट डे। फर्स्ट डे जो हमारा सीट था उस पर प्रचार किया था और नेक्स्ट डे आपको एग्जैक्ट जगह मुझे याद नहीं, मैं साथ गया था उनके, बीजेपी की सीट पर भी प्रचार किया करने गए थे वो।
तो आप जो अभी फील्ड में घूम रहे हैं, आप मुख्यतः दो, इन दोनों, आप अपनी दोनों सीटों पर ही घूम रहे होंगे?
नहीं, मैं कुछ बीजेपी के सीट पर भी गया हूँ, लेकिन लार्जली हम लोग तो अपने ये दो, दो सीट पे लड़ रहे हैं। और आपको पता होगा कि दोनों सीट पर, एक सीट पर अमित शाह जी मंच शेयर किए नीतीश जी के साथ हमारे सीट पर बुरारी में, और एक सीट पर जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं बीजेपी के जेपी नड्डा जी, संगम बिहार में, वो नीतीश जी के साथ शेयर किए।
ना, एक एक बार नड्डा, जेपी नड्डा जी।
और जो बीजेपी के सीट पे गए थे वो नित्यानंद राय उनके साथ वहाँ मंच पे थे। तो इसलिए और जो बिहार से भी जो हमारे सांसद या मंत्री आए हुए हैं, अगर बीजेपी के सीट पे भी ज़रूरत हुई है तो वहाँ भी जाके प्रचार कर रहे हैं।
तो आप घूम रहे हैं तो आपको दिल्ली में क्या समझ में आ रहा है कि आपके गठबंधन और आपकी पार्टी की स्थिति क्या है?
मैं ऑनेस्टली बताऊं, अगर एक महीना पहले ये सवाल पूछते आप, तो अगर मैं ईमानदारी से विश्लेषण करता तो मुझे जो दिखाई पड़ रहा था वो डिफरेंट पिक्चर था। लेकिन पिछले एक वीक में परिस्थिति काफ़ी ग्राउंड पे बदल गई है, वजह जो भी हो, लेकिन काफ़ी मैं देख रहा हूँ कि एनडीए के पक्ष में बिल्कुल हवा बनती जा रही है और 11 को आपको सरप्राइज मिलेगा।
उसका इस हवा बदलने के पीछे आपको क्या लगता है, क्या कारण रहे होंगे?
नहीं, मुझे, मैं दो जगह गया, मैं संगम बिहार और बुरारी का एग्जाम्पल दे सकता हूँ। भाई लोग हम ही लोगों को मजाक करते थे इस बिहार के लोगों को दिल्ली में, बिहारी शब्द मजाक हो गया था। अब जाकर के संगम बिहार में देखिए, साउथ दिल्ली है, दिल्ली में है, हमारा गांव का रोड उससे 100 गुना बेटर है, बेहतर नहीं है।
उससे बेहतर।
क्या भाषण दे रहे हैं ये? मैं देखा उनका जो लिस्ट निकाला है अपना, जो भी केजरीवाल साहब ने जो प्रॉमिस किया है, और उसमें दिया है कि 40 नया रोड लेकर के उसको करेंगे। क्यों नहीं बनाया ये रोड? रोड बनाने में किसने रोका था? आप जाकर के देखिए, जैसे युद्ध होता है ना, ऐसे हम लोग को लगता है कि अब संगम बिहार में जाना है तो रोआ खड़ा हो जाएगा आपका।
हम ऐसी तस्वीरें भी आई थी कि लोग मोटरसाइकिल पर बैठ के कैंपेन कर रहे हैं।
नहीं कर सकते मोटरसाइकिल कैंपेन। मैं तो अंदर तक गया हूं, साइकिल पे नहीं, पैदल नहीं चल सकते हैं। मोटरसाइकिल तो बड़ी बात है, आप पैदल नहीं चल सकते हैं, इतना उबर खाबर है, बुरा हाल करके रखा है। 5 साल में मुझे नहीं पता इन्होंने क्या काम किया है, लेकिन रोड और पानी की जहां तक बात है, ये दो तो मैं अपने आंख से देख रहा हूं, उन्होंने कोई काम नहीं किया है दिल्ली में। और मुझे लगता है कि कोई असेसमेंट करे तो ये नीचे से बिल्कुल वो आवाज अब आना शुरू हो गया।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि ग्यारह ग्यारह तारीख को मतलब आपका गठबंधन हम लोगों को चौंका सकता है। ये सारे जो सर्वे आ रहे हैं जिसमें मतलब जो एनडीए को जो मतलब जो सबसे ज़्यादा सर्वे में जिस मतलब एनडीए को जो वोट मिल रहे हैं वो भी सैंतीस अड़तीस परसेंट के आसपास वोट मिल रहा है और आम आदमी पार्टी को करीब सैंतालीस परसेंट के आसपास वोट दिख रहे हैं और एकदम कांग्रेस कहीं दिख नहीं रही है। तो उस दस परसेंट के वोट में चुनाव एक तरफा हो जाता है, बाइपोलर चुनाव में। तो आप कह रहे हैं कि ये सारे सर्वे ग्यारह तारीख को झुठला दिए जाएंगे?
तो मुझे लगता है, क्योंकि मैं जब पहले जब मैं घूमता था तो वो परिस्थिति जो आप बता रहे हैं वो दिखता था, और पिछले एक सप्ताह में ग्राउंड में ये भी चीज़ें आई हैं। जैसे हमारे मुख्यमंत्री यहाँ आए थे, उन्होंने एक दो बात बताई। एक बताया कि हमारी सरकार ने वहाँ से कोशिश किया बस चलाने का, कि बिहार सरकार का बस दिल्ली जाए, रोड अच्छा हो गया है बिहार से भी, यूपी से भी, उन्होंने परमिशन नहीं दी। हमारी बस आकर के रुकती है गाजियाबाद में, वहाँ से लोग जाते हैं। ऐसा कहीं यहाँ हरियाणा रोडवेज की बस देखेंगे, यहाँ राजस्थान रोडवेज की बस देखेंगे, लेकिन बिहार रोडवेज की बस केजरीवाल साहब ने अलाउ नहीं किया।
क्या इसका कभी तो सरकार के स्तर पे आप चूंकि मंत्री हैं तो आप लोगों ने कुछ तो उनको कम्युनिकेट किया होगा, कोई सरकारी पत्रावली चली होगी।
माइंड नहीं, हमारे हम लोग हमारे स्तर पत्रावली चली, प्रॉब्ली मैं श्योर नहीं हूँ, नीचे के स्तर से फाइल बढ़कर मंत्री तक भी गया, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हमारे जो रेजिडेंट कमिश्नर है यहाँ पर, वो फॉलो अप कर रहे थे, लेकिन फाइल उन्होंने रिजेक्ट कर दिया और नहीं दिया परमिशन यहाँ। अब ये जो उनका माइंडसेट है, खास करके पूर्वांचल और बिहार को लेकर के, एक बार बोल दिया कि पाँच सौ रुपया लेके आते हैं, अब पाँच लाख का इलाज कराते हैं। अब कौन बिहारी पाँच सौ रुपया टिकट लेके आता है, इलाज कराता है? इलाज वाला तो एम्स हम लोग जरूर जानते हैं, बिहार में बहुत सुविधा मेडिकल का हो गया, लेकिन कोई सीरियस बीमारी है दुनिया भर का लोग आता है, बिहार का ही क्यों आता है? सब जगह का लोग एम्स में आता है, एम्स तो भारत सरकार का है। तो दिल्ली सरकार के किस हॉस्पिटल में कौन बिहारी जाता है ये हम लोग को नहीं पता, लेकिन ये उनका सोच और माइंडसेट है पूर्वांचल को लेकर के, और कहीं ना कहीं उनको इसका बड़ा खामियाजा इस इलेक्शन भुगतना पड़ेगा।
चलिए, आप कह रहे हैं ग्यारह तारीख को आप लोग चौंका सकते हैं, तो आप अगर दिल्ली में उपलब्ध रहें तो हम आपको बुलाएंगे जरूर।
नहीं, जरूर जरूर।
अब दिल्ली चुनाव से इतर भी थोड़ी बात करते हैं आपसे बिहार के चुनाव पर, और थोड़ी कुछ अंतर कथाएं जानने की कोशिश करेंगे अगर आप कंफर्टेबल होंगे तो। ये चुनाव नीतीश जी के दिल्ली में नड्डा और अमित शाह के साथ मंच का शेयर करने से पहले काफ़ी आपके पार्टी के दो नेताओं को लेकर काफ़ी विवाद हुआ, प्रशांत किशोर हैं और पवन वर्मा हैं। क्या वजह थी कि प्रशांत किशोर और पवन वर्मा अचानक नीति आपके जो पार्टी के सर्वे सर्वा हैं नीतीश, उनके खिलाफ इतना मुखर हो गए?
मुझे लगता है कि देखिए, एक दिल्ली में इंडिया इंटरनेशनल सेंटर है, आप जानते होंगे, वहाँ आपको रिटायर होने वाले ब्यूरोक्रेट और रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट बहुत मिल जाएंगे बायोडाटा लेके घूमते हुए नौकरी के लिए।
हाँ,
एक लॉट है पूरा, उसको कोई लेना देना किसी स्टेट पॉलिटिक्स पॉलिसी से नहीं है, नौकरी के लिए घूमता है। तो थे बहुत लोग ऐसे आए हुए।
लेकिन आप ही लोगों ने राज्यसभा सांसद बनाया था उनको।
हमें कहा, बिल्कुल कह रहा हूं ना, उनका क्या बिहार से लेना देना है? उनका बिहार के नीतीश कुमार समता पार्टी बनाए, जेडीयू बनाए, अपना ब्लड स्वेट दे करके पार्टी खड़ा की, उनका क्या मतलब था? हम लोग 2005 चुनाव जीते, हम लोग 2009 पार्लियामेंट जीते, आडवाणी जी नहीं बने, लेकिन हम लोग 32 सीट जीते थे पार्लियामेंट में।
हाँ, बिहार से।
2010 में 205 सीट जीते थे, कहाँ थे ये लोग?
इस तो पार्टी में थे नहीं। तो ये नीतीश जी ने अपना पार्टी बिल्ड किया है और वही buck stop on him, final authority है इस पार्टी की।
नहीं नहीं, वो तो साफ समझ में आता है कि नीतीश जी ही उस पार्टी में सर्वे सर्वा हैं, पर एक नीतीश जी ने ही उसी, जब वो विवाद एकदम चरम पे था, नीतीश जी ने ही कहा कि प्रशांत किशोर को तो पार्टी में हमने इसलिए रखा क्योंकि अमित शाह ने कहा था।
सही कहा, गलत नहीं कहा।
नहीं तो
नीतीश जी इस सब बात में झूठ नहीं बोलते, ये आप ध्यान रखिए। कोई बोलता है ये सत्य है और मैं जानता हूं इस बात को, इसलिए आपको बता रहा हूं।
लेकिन नहीं, लेकिन उसकी क्या कहानी है कि अगर नीतीश जी एक आ, मतलब अभी जितना बीजेपी और जेडीयू का संबंध मधुर दिख रहा है, आज से आठ महीना नौ महीना दस महीना पहले इतना मधुर संबंध था नहीं। आप लोग एकदम नए नए अलायंस में आए थे, एक आ, बहुत कटु स्तर पर जाकर आप लोगों का संबंध टूटा था बीजेपी के बाद। उसके बाद एक परिस्थितिवश आप लोगों का गठबंधन हुआ। उसके बाद आप ये कह रहे हैं कि अमित शाह के कहने पे आपने प्रशांत किशोर को पार्टी में उपाध्यक्ष बना लिया।
नहीं, ये मैंने कह रहा हूं उपाध्यक्ष बना दिया, उन्होंने कभी नहीं कहा।
हाँ,
पार्टी में आए उन्होंने,
तो ये आरोप तो ये आरोप तो आरजेडी भी लगाती थी कि अमित शाह के कहने पे रख लिया, नीतीश जी की क्या हैसियत है।
नहीं नहीं तो हाँ नहीं उन्होंने नहीं, ये तो खैर आरजेडी का जो स्टाइल है बोलने का, जो फ्रेम है, सभ्यता तो उन लोगों को आती नहीं है बोलने में। जो एटिकेट्स होता है राजनीति में, एक बेसिक सेंस कभी एक्सपेक्ट कर सकते हैं आरजेडी से, इसीलिए क्या हाल हो गया देख लिया है। लेकिन जहाँ तक जो आप बात कर रहे हैं, बीजेपी जेडीयू में पास्ट में भी आप देखेंगे बहुत समय ऐसा हुआ है। अभी सीतामढ़ी से हमारे सांसद जीत के आया है सुनील कुमार पिंटू, वो बीजेपी के एमएलए थे वह।
हाँ,
बहुत बार ऐसा होता है कि आपस में कोई सीट आया, हाँ आप जानते हैं, या कभी ऐसा भी हुआ है कि जो एक दूसरे में एक्सचेंज होता रहा है, ये पास्ट में बहुत सारा आपको रेफरेंस मिल जाएगा।
आपने संगम बिहार से भी जो दिया है वो बीजेपी के पूर्व एमएलए हैं। हाँ हाँ, वो है सिंबल, एक दूसरे के सिंबल पे लड़ते रहे।
हाँ, सिंबल पे लड़ते लड़ने वाला कोई हम सीट हमारे खाते में आ गया, बेटर कैंडिडेट हमारे पास नहीं है, तो उस बैकग्राउंड में रहा है। और डिटेल तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन डेफिनेटली इस केस में उन्होंने कहा कि अगर आप उनको रखना चाहते हैं तो बिल्कुल रखिए। क्या देना नहीं देना वो तो ऑब्वियसली नीतीश जी का प्रेरोगेटिव था कि क्या पोस्ट देना, लेकिन डेफिनेटली उनका फ़ोन इस केस में आया था। नहीं तो नीतीश कुमार ऐसे आदमी नहीं है कि ये बात वो बोलेंगे। जब चर्चा में आई तो उन्होंने बताया किस रेफरेंस में ये बात आई थी। पंद्रह में वो इलेक्शन में काम जरूर कर रहे थे वहाँ पर, जहाँ तक पॉलिटिकल उसकी बात है तो उन, उन्होंने भी फ़ोन किया था अमित शाह जी ने, जो नीतीश जी ने बताया।
क्या जब पार्टी में रहते हुए प्रशांत किशोर ने ये दिल्ली अरविंद केजरीवाल का असाइनमेंट लेने से पहले नीतीश जी से पूछा था या पार्टी के स्तर पर चर्चा हुई थी कुछ?
ये मैं नहीं जानता, लेकिन एक बात सच्चाई बता दूं आपको, ये बिहार की पार्टी है, आप भी जानते हैं, और बिहार में इन लोगों का कोई लेना देना रहा नहीं।
हम्म। हाँ,
चुनाव में जरूर इन्वॉल्व रहे, कैंपेनिंग में रहे होंगे, तो ये तो पहले भी लोग रहे हैं चुनाव में, कैंपेनिंग में, लेकिन हाँ।
नहीं नहीं, ये ठीक है चुनाव मैनेजमेंट करते हैं, लेकिन चूंकि इनका एक पार्टी से जुड़ाव हो गया था, उसके उपाध्यक्ष हो गए थे।
हाँ वही तो कह रहा हूँ, नीतीश जी ने कोई सम्मान देने में कमी नहीं की दोनों लोगों को ला करके।
लेकिन जहाँ तक बिहार के डे टू डे सरकार में या पार्टी चलाने में कोई रोल इन दोनों का नहीं रहा कभी भी। आप पता चल ही जाता, अगर इन्वॉल्वमेंट रहता है तो पता चल जाता है। और बाद में इनको लगा होगा कि कोई और ठिकाना चाहिए तो उन्होंने अपना पोजिशनिंग चेंज करना शुरू किया। अब कोई कोई ट्वीट करे, भाई आप हमारे नेता हैं, कोई हमारे, अगर हमको कोई इशू है तो हम जा कर के डिस्कस करेंगे ना। आजकल तो कोई कम्युनिकेशन इशू नहीं है, लेकिन अपना एजेंडा हम ट्वीट के माध्यम से करेंगे, हम लेटर लिखेंगे बैठ करके दिल्ली से, लेटर प्रेस को रिलीज करेंगे और फिर बाइट देना शुरू करेंगे क्यों लेटर लिखा। तो नीतीश जी ने ठीक कहा, भाई जहाँ ठीक लगता है जाओ, इसमें क्या कोई बिहार के राजनीति में उससे कुछ लेना देना है इन लोगों का, वहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता इस सबसे।
अच्छा, एक कुछ आपसे कुछ व्यक्तिगत आपके से जुड़े सवाल भी हैं मेरे। आ, 2019 में जब लोकसभा चुनाव को लेकर ये बहुत चर्चा थी कि आप दरभंगा से चुनाव लड़ना चाहते हैं, चर्चा क्या थी, खुलेआम था और लगातार आप सोशल मीडिया पर दरभंगा को लेकर सक्रिय थे, आप दरभंगा में ज़मीन पर भी बहुत सक्रिय थे, एम्स को लेकर आप प्रयासरत रहे, एयरपोर्ट को लेकर आप प्रयासरत थे, खैर फिलहाल अभी तक शुरू नहीं हो पाया है वो एयरपोर्ट तो, लेकिन आपको टिकट मिला नहीं, वो सीट चली गई बीजेपी के कोटे में। बाद में ये भी चर्चा उठी कि आप की वो आ, वो मलाह वाली पार्टी से भी चर्चा चल रही, ऐसी चर्चाएं थी। तो उसके बाद फिर ये चर्चा चली कि आप झंझारपुर से लड़ सकते हैं। तो क्या कारण रहा कि आप लोकसभा चुनाव का टिकट नहीं पा पाए?
नहीं, मैं दरभंगा में मैं जब से एमएलसी बना 2006 से, और लंबी कहानी हो जाएगी, लेकिन मैं दरभंगा में काम करता रहा क्योंकि हम लोगों को लगा दरभंगा कोई दरभंगा जिला की बात नहीं है, दरभंगा पूरा मिथिलांचल का एक मिरर है। हम लोगों को लगता है हाँ कि दरभंगा का डेवलपमेंट होता है तो पूरा मिथिलांचल की हम लोग राजधानी के रूप में देखते हैं दरभंगा को, पूरा मिथिलांचल का लोग, चाहे समस्तीपुर हो चाहे Madhubani हो, वो टुकड़ा टुकड़ा हो सकता है, कल झंझारपुर ही जिला हो जाए तो कल Madhubani में लोग कहे कि वो अलग हो गया, ऐसा नहीं है।
हाँ, और हाँ,
तो वो पूरा अब तो कोसी ब्रिज बनने के बाद पूरा उस साइड के लोग भी का एक नज़र रहता है कि दरभंगा हमारा, वो एक दूसरे नज़र से देखता है।
हम्म,
तो हम लोग को जब भी मौका मिला उस समय से काम करने की कोशिश किया। जहाँ तक एयरपोर्ट और इसकी बात है, अब तो रहे नहीं अरुण जेटली जी, उनका बहुत बड़ा योगदान मेरे पॉलिटिक्स में भी है। अगर पॉलिटिक्स में मैंने कोई जगह पाया मुझे लाने में, मुझे प्रमोट करने में, और इस दोनों, मुझे याद है जब एम्स की बात थी और एम्स सेकंड एम्स दिया, मेरे सामने उन्होंने नीतीश जी से कहा कि दूसरा एम्स दे रहे हैं, कहाँ बनाना है एम्स, और नीतीश जी ने तय किया कि नहीं दरभंगा में बनना चाहिए उस समय, क्योंकि बिहार सरकार को ही आपको याद होगा, नहीं नहीं जमीन ही नहीं, उसी को कंसेंट देना है कहाँ बनना है।
उसके लिए जमीन जमीन दे,
आपको याद होगा एक विवाद कपिल सिब्बल और नीतीश जी का जब सेंट्रल यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी की बात बात हुई थी, तो स्टेट गवर्नमेंट को ही तय करना है कि लोकेशन क्या होगा।
हाँ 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 विवाद हो गया था। सेंट्रल यूनिवर्सिटी, हाँ, दो सेंट्रल यूनिवर्सिटी को लेकर।
तो उन्होंने तय किया कि दरभंगा में होना या एयरपोर्ट के लेके लेकर के ही हम लोग परस्यू करते रहे। ठीक है, थोड़ा डिले हुआ है, लेकिन वहाँ पे सैंक्शन हो गया है, टेंडर हो गया है, काम चल रहा है, काम का स्लो प्रोसेस है, एयरपोर्ट अथॉरिटी को देखना चाहिए। तो मैं वहाँ एक्टिव था। स्वाभाविक है, राजनीति में आप रहते हैं तो आपकी इच्छाएं रहती है और लोगों की भी इच्छा थी कि मैं दरभंगा लड़ूँ, मेरे नेता की भी इच्छा थी, नीतीश जी की भी, भी इच्छा थी कि मैं दरभंगा लड़ूँ चुनाव, और उन्होंने ऑन रिकॉर्ड भी कहा कि दरभंगा सीट वो चाहते थे लेना। लेकिन संजोग ऐसा हुआ अलायंस में कितनी बार ये चीज़ें होती है कि आप जो चाहते हैं वो चीज़, लेकिन मुझे अब लगता है कि शायद नेचर ने मेरे लिए कुछ और रोल ले रखा था और जो मैं जो मेरे दिमाग में भी कभी नहीं था, लेकिन जो काम मुझे नीतीश जी ने अभी दिया है मेरे ख्याल से मोस्ट इंपॉर्टेंट काम है। और ख़ास करके जिस बिल्ड से मैं आता हूँ, अब एक पूरा पश्चिमी कोसी नहर 72 से चल रहा है, आइडिया कंसीव हुआ 67 68 में और आज तक वो पूरा Madhubani और दरभंगा के एक बड़े पार्ट को इरिगेट करेगा, नहीं हो पाया। अब मुझे मौका मिला तो मैंने सारा काम करा करके ऑलरेडी ज़मीन पे काम शुरू हो गया। मैं कोई उसमें नहीं कर रहा हूँ कि अब मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिला है तो मुझे लगता है उस बेल्ट में खास करके वाटर के मामले में काम करने का काफ़ी पॉसिबिलिटी हो गया है।
अच्छा, दो हज़ार बीस में विधानसभा चुनाव होगी, उसके बाद क्या ऐसे सूरत में हम देख सकते हैं कि संजय झा आप चूँकि आप चूँकि एमएलसी हैं, ठीक है, तो ऐसी सूरत क्या बन सकती है कि संजय झा राज्य की जिम्मेदारी से मुक्त होकर फिर से सेंटर में आने का की कोई सूरत?
नहीं, मुझे नहीं लगता है अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ कुछ है। हम लोग की अभी प्राइम जो हम लोग का है कि 2020 में जो लोकसभा का चुनाव है नीतीश कुमार के नेतृत्व में, और अभी पीछे एक सवा महीना, मैं एक बात बड़ा मैंने आपके उसमें दे दूं, बिहार में कोई मुख्यमंत्री पटना से बाहर नहीं निकलता था। अगर कोई मुख्यमंत्री निकले भी तो हेलीकॉप्टर से गए और घूम के आ गए। आईएएस अफसर नहीं जाता था, पटना में सेक्रेटरी हो गया, क्षेत्र में कभी नहीं जाता था। नीतीश कुमार ने ये चीज़ शुरू की। सर्किट हाउस में आदमी नहीं रहता था। आज पूरे एक महीना इस बाइटिंग कोल्ड में, इतनी ठंड में जो जो लोग नहीं निकलते हैं, पूरा बिहार का दौरा किया।
अभी आपके साथ गठबंधन में एलजेपी हैं, बीजेपी है और आप लोग हैं, तीन लोग हैं। क्या इस गठबंधन को चुनाव पूर्व विस्तार दिया जाएगा या ये गठबंधन यहीं पर यही तीन घटक दल रहेंगे?
मुझे लगता है कि यही जो मैं देख पा रहा हूँ, आप पिछला लोकसभा में 223 सीट पे हम लोग लीड किए, जो 2019 में हुआ है, उनचालीस पार्लियामेंट हम लोग जीते।
हम्म, हाँ,
और जितना बड़ा आधार वोट है इस गठबंधन का या जो काम किया हुआ है, मुझे नहीं लगता है कि कोई बहुत ज़रूरत है। नीतीश कुमार के नेतृत्व में ये काफ़ी बड़ा गठबंधन है और सामने में जो भी आप फेस देख रहे हैं, हाँ, तो या उनकी जो भाषा देखते हैं या उनका जो एटीट्यूड देखते हैं, विपक्ष का नेता पूरा हाउस से गायब हो, शायद देश के इतिहास में कहीं और नहीं हुआ होगा आज तक। डेढ़ महीना हाउस चला, अब विपक्ष का नेता ही गायब है, है ही नहीं।
सीट विधानसभा चुनाव को लेकर सीटों को पर कोई बात हुई है? जैसे लोकसभा चुनाव में आप लोगों ने काफी पहले तय, मतलब काफी पहले से मंथन शुरू हो गया था कौन कितने पे लड़ेगा, तो फिर सत्रह सत्रह छः पे हुआ था। तो विधानसभा चुनाव में भी क्या मतलब बीजेपी और जेडीयू बड़ा
मैं एक चीज़ बताऊं आपको, एकदम मैं आज कुछ बात तो एकदम बड़ा ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, बीजेपी जेडीयू का आ, सीट शेयरिंग में 2004 से देख रहा हूँ, 19-20 का विवाद होता रहता है, वो किसी भी अलायंस में होगा नंबर को लेके। लार्जली माइंडसेट सेटल्ड है कि सात चुनाव लड़ना। नंबर की जहां तक बात है, दो सीट ऊपर दो सीट नीचे, वो ये लोग बैठ करके तय कर लेंगे, बहुत प्रॉब्लम दो घंटा में हो जाता है, और कौन किसको कहाँ सीट लड़ना है। तो वो मुझे, मैं पहले भी देख चुका हूँ कि थोड़ा देर विवाद चला एक दो दिन, हाँ, लेकिन लार्जली मुझे नहीं लगता कि इसको सीट वीट लेकर के कोई प्रॉब्लम होगा। बिल्कुल अलायंस में हम लोग साथ लड़ेंगे और आप निश्चिंत रहें कि बिहार में 2010 से भी बड़ा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। देश में क्या होता हम लोग नहीं जानते, लेकिन बिहार में अनप्रेसिडेंटेड रिजल्ट इस बार दिखाई पड़ेगा आपको। और जो जिस पार्टी को नीतीश जी कुछ ना कुछ ऑक्सीजन दे दिए थे, वो परमानेंट उसका दुकान बंद हो जाएगा।
तो संजय जी से हमने बात की दिल्ली चुनाव पर, बिहार में एनडीए के स्वरूप को लेकर उन्होंने हम खुलकर हमसे बात की। संजय जी का धन्यवाद। आप देखते रहिए live hindustan.